Python सीरीज की लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कैसे हम यूजर से इनपुट लेंगे, लेकिन जो इनपुट होगा वो हमारा इंटीजर रहेगा, यानी कि यूजर से हम नंबर्स को इनपुट कराएंगे और उसके बाद मैंने उसके ऊपर आपको उस इनपुट के अकॉर्डिंग प्रोग्राम बना के दिखाया, जिसमें मैंने दो नंबर्स को ऐड किया, यानी कि सम करके दिखाया, लेकिन जो नंबर्स थे वो यूजर के मर्जी के थे, यूजर से हमने डायनामिकली उसको इनपुट कराया था। और आज की वीडियो के अंदर मैं आपको फ्लोटिंग पॉइंट्स नंबर बताने वाला हूं, कैसे हम यूजर से फ्लोटिंग पॉइंट्स वैल्यूज को इनपुट कराते हैं, क्या होता है फ्लोटिंग पॉइंट, क्या इसके फायदे हैं, कौन से केसेस में हम इसको यूज करते हैं, कौन से केसेस में यूज नहीं करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार जरूर प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके देखें, यहाँ पे Python सीरीज, जावास्क्रिप्ट, व्हाट्सएप की तरह chat application development, game development और गूगल की तरह search engine website development already मैंने आपको बना के सिखाया हुआ है। सो, यहाँ पे मैं आ गया विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर और लास्ट ये कोड था जो हमने किया था। अगर मैं आपको अभी इसको रन करके दिखाऊं, मैंने यहाँ पे ओपन किया मेरा टर्मिनल, तो यहाँ पे मैं इस फाइल को रन कर रहा हूं। रन करने के लिए मैंने लिखा Python, मेरे फाइल का नाम dot P Y, enter number one, ठीक है, नंबर वन इसको मैंने प्रोवाइड किया टेन, एंटर प्रेस किया, नंबर टू प्रोवाइड किया मैंने इसको फाइव, आंसर आ रहा है फिफ्टीन, द सम इज फिफ्टीन। अब देखिए एक चीज को समझिए, जब हम दो नंबर्स को ऐड करना चाहते हैं या फिर हम एक ऐसा प्रोग्राम करते हैं जो सम कैलकुलेट करके दे, एडिशन करके दे, हमें मैथ्स के कैलकुलेशन करके दे, तो दो नंबर ऐसा जरूरी नहीं है कि वो इंटीजर होगा, फ्लोटिंग पॉइंट्स नंबर भी वो हो सकते हैं। अब ये फ्लोटिंग पॉइंट्स नंबर क्या चीजें होती हैं? फ्लोटिंग पॉइंट्स नंबर यानी कि पॉइंट्स वाले, डेसिमल्स वाले, 10.5, 10.1, 10.2, 5.5 पॉइंट्स वाले। देखिए जब हम नंबर्स को ऐड करते हैं कैलकुलेटर में तो कई बार हम नॉर्मल नंबर्स को ऐड करते हैं जो कि इंटीजर होता है, कई बार हम पॉइंट वाले नंबर्स को ऐड करते हैं जो कि फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स कहलाते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है कैलकुलेटर में ये क्वालिटी होनी चाहिए, ये कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि वो पॉइंट वाले नंबर्स को भी ऐड कर सके। अगर मैं इसके अंदर वो चीजें अप्लाई करूंगा तो ये एरर जनरेट करेगा। मैंने यहां पे लिखा पहला वैल्यू है 10.5, मैंने प्रेस किया एंटर, उसने दे दिया हमें यहां पे नॉर्मल सा एक एरर 10,5.5, कहता है यहां पे एक एरर है, ये हैंडल नहीं कर पाया उसको, ठीक है। तो ये तो एक एरर जनरेट कर देगा ना, हम नहीं चाहते ऐसा कुछ हो, हम चाहते हैं कि भैया अगर यूजर नॉर्मल नंबर्स को प्लस करता है तो वो भी हो जाए, और अगर यूजर पॉइंट्स वाले नंबर्स को अगर प्लस करना चाहता है वो भी हो जाए। अगर नॉर्मल नंबर और पॉइंट वालों को दोनों में आपस में जोड़ना चाहता है तो वो भी हमारा प्रोग्राम बड़े ही आराम से कैलकुलेट कर सके। इसके लिए क्या करना है, इसके लिए प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आपको अलाउ करते हैं फ्लोटिंग पॉइंट कॉन्स्ट्रेंट। यहां पे आपको कुछ नहीं करना है, आपको लिख देना है फ्लोट।
ठीक है, और यहाँ पे भी आ गया मैं और यहाँ पे मैंने लिख दिया float. अब float के अंदर जनरली क्या होते हैं, इंटीजर में क्या होता है 0 1 2 3 4 5, 0 माइनस 1 2 3 4 5, माइनस के नंबर भी होते हैं प्लस के नंबर भी होते हैं, ठीक है। float में इंटीजर के सारे नंबर भी आते हैं, मतलब 0 1 2 3 4 5, 0 माइनस 1 माइनस 2 3 4 5, और पॉइंट वाले नंबर भी आते हैं, मतलब इसके अंदर इंटीजर भी रहेगा साथ साथ पॉइंट वाला भी रह सकता है, ठीक है। अब अगर मैं अपने फाइल को रन करता हूं, मैंने यहां पे लिखा Python, मेरे फाइल का नाम और प्रेस किया एंटर, मैंने दिया इसको 10 और दूसरा नंबर दिया 5, तो आंसर आता है 15.0। इंटीजर के केस में 15 आता। अब पॉइंट के बाद कहता कुछ था नहीं तो इसने 0 लगा दिया, ठीक है। अब अगर मैं इसको पॉइंट वाले नंबर्स प्रोवाइड करता हूं 10.5, 5.6, एंटर प्रेस किया, टोटल बन गया 16.1, ठीक है। 10 और 5 15, 15, 15 और 5 5, और ये टोटल आ गया हमारे पास 16। तो float क्या करेगा, इंटीजर भी कर सकता है साथ में और फ्लोटिंग पे भी काम कर सकता है। एक बार और मैं आपको चेक कराता हूं। पहला नंबर दिया मैंने इसको नॉर्मल सा, दूसरा नंबर दिया मैंने इसको पॉइंट में, कहता 15.6। तो कुछ इस तरीके से Python के अंदर हम लोग फ्लोटिंग पॉइंट्स नंबर के साथ डील करते हैं और पॉइंट्स में अपने कैलकुलेशंस को परफॉर्म करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको फ्लोटिंग पॉइंट समझ में आ चुका होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा और क्लियर हो चुका है फ्लोटिंग पॉइंट क्या होता है तो like करें और कमेंट करके अपना फीडबैक दें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.